तो फ्रेंड्स, आज की ताज़ा खबर में आप सबों की स्वागत है। झारखंड की तमाम छोटी बड़ी खबरें आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। झारखंड बोर्ड ने दसवीं और बारहवीं के कंपार्टमेंट परीक्षा का परिणाम जारी किया। झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने कक्षा दसवीं और बारहवीं की कंपार्टमेंट परीक्षा परीक्षा के परिणाम जारी कर दिया है। काउंसिलिंग ने रिजल्ट आधिकारिक वेबसाइट पर जारी कर दिया है। ऐसे में जो भी परीक्षार्थी परीक्षा में शामिल हुए थे, वे ऑफिशियल पोर्टल पर जाकर डिटेल चेक कर सकते हैं। स्टूडेंट्स ध्यान दें कि रिजल्ट चेक करने के लिए उन्हें अपने रोल नंबर का उपयोग करके संबंधित परिणाम की जांच कर सकते हैं। बता दें कि कक्षा बारह के कंपार्टमेंट की झारखंड बोर्ड परीक्षा छः नवंबर से तेरह नवंबर 2020 तक आयोजित कराई गई थी। वहीं कक्षा दस की कंपार्टमेंट परीक्षा नौ नवंबर से तेरह नवंबर तक आयोजित की जाती थी। कक्षा दस और बारहवीं की कंपार्टमेंट बोर्ड परीक्षा एक हज़ार चार सौ बत्तीस केंद्रों पर आयोजित की गई थी। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, जेपीएससी का कैलेंडर जनवरी से पहले सप्ताह में जारी करते हुए नौकरी का वादा कर गए सीएम हेमंत सोरेन। 29 दिसंबर 2020 को झारखंड की हेमंत सरकार के एक साल पूरा हो गए। पहली वर्षगांठ में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्यवासियों को कई नई सौगात दी तो युवाओं और महिलाओं पर भी विशेष फोकस दिया। खासकर युवाओं को नौकरी के संदर्भ में श्री सोरेन ने पूर्व की सरकारों को निशाने पर लिया। साथ ही जनवरी माह से पहले सप्ताह में झारखंड लोक सेवा आयोग का नया कैलेंडर जारी करने की बात कही। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, लातेहार के लाभुकों के बीच बांटे गए करीब 9 करोड़ की परिसंपत्ति, दो सौ सड़सठ योजनाओं का हुआ उद्घाटन व शिलान्यास। झारखंड की हेमंत सरकार के प्रथम वर्षगांठ पर लातेहार जिला अंतर्गत शहर के रेलवे स्टेशन रोड में अवस्थित पंडित दीनदयाल उपाध्याय नगर भवन में कई कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। कार्यक्रम के दौरान सड़सठ करोड़ उनचास लाख पंद्रह हजार एक सौ की लागत से निर्मित एक सौ बावन योजनाओं का उद्घाटन किया गया। चौदह करोड़ अठहत्तर लाख तिरसठ हजार चार सौ तेरह रुपये लागत से बनने वाले एक सौ पंद्रह योजनाओं का शिलान्यास किया गया। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, सरकार की एक साल पूरा होने पर बोकारो को 310 करोड़ रुपये का तोहफा। प्रदेश की हेमंत सोरेन सरकार के एक साल पूरा होने पर जिला प्रशासन ने सेक्टर पाँच स्थित पुस्तकालय मैदान में विकास मेला का आयोजन किया। सरकार के एक साल पूर्ण होने पर उद्घाटन, शिलान्यास, पीएम आवास सहित अन्य योजनाओं के लाभुकों को लाभ देने के साथ पूरे जिले को सरकार ने 310 करोड़ रुपये का सौगात दिया। विकास मेले में सरकार के सभी विभाग अपनी अपनी उपलब्धियों को बताया गया। कार्यक्रम में पाँच जिला पूर्ति योजनाओं को मुख्यमंत्री रांची से उद्घाटन किया। बोकारो जिला में तीन हजार चार सौ सत्तर लाभुकों के बीच सत्रह पॉइंट तिहत्तर करोड़ रुपये की परिसंपत्तियों का वितरण किया गया। उपायुक्त राजेश सिन्हा ने बताया कि जिला की कुल सोलह पॉइंट बहत्तर करोड़ रुपये की लागत से एक सौ चौदह योजनाओं का शिलान्यास एवं पैंसठ पॉइंट अड़सठ करोड़ रुपये की लागत से अठहत्तर योजनाओं का उद्घाटन किया गया है। के साथ अगली बड़ी खबर, हेमंत सोरेन सरकार का मेक सो कृषि ऋण माफ, 511 को नियुक्ति पत्र। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमन्त सोरेन ने किसानों को ऋण माफी में हुई देरी के कारणों को स्पष्ट किया है। मंगलवार को सरकार की पहली सालगिरह के मौके पर राजधानी रांची के मोरहाबादी मैदान में आयोजित किए गए भव्य समारोह में उन्होंने कहा कि सरकार गठन के बाद हमारे सामने हालात ही भयावह थे, कर्मियों को वेतन देने की भी चुनौती थी। इसी बीच विपक्ष के लोगों ने हमें कई बार आरोपित किया, सरकार रोजगार देने में विफल रही, किसानों को राहत देने में विफल रही, शिकायतें होती रही, लेकिन सबसे पहले आर्थिक व्यवस्था को देखना पड़ता है। खजाना खाली था, कोरोना संक्रमण से मुकाबला करने की चुनौती थी। यही कारण है कि किसानों को ऋण माफ करने का निर्णय लेने में हम एक साल लग गए। हमें संसाधन भी जुटाना था। अपने आने वाले पाँच सालों में इसी लक्ष्य के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं। पाँच साल के बाद इस राज्य को किसी से भीख मांगने की जरूरत नहीं पड़ रहेगी। के साथ अगली बड़ी खबर, कोरोना देश में संक्रमण से सत्तर प्रतिशत पुरुष मरीजों की मौत हुई। इनमें पैंतालीस प्रतिशत संक्रमितों की उम्र साठ साल से कम थी। केंद्र सरकार की तरफ से स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने मंगलवार को केंद्र पर वीकली रिपोर्ट पेश की। उन्होंने बताया कि कोरोना का सबसे ज़्यादा असर पुरुषों पर देखने को मिला है। अब तक मिले कुल संक्रमितों में तिरसठ प्रतिशत संक्रमित पुरुष हैं, जबकि सैंतीस प्रतिशत महिलाएँ हैं। उम्र के हिसाब से देखें तो आठ प्रतिशत मरीजों की उम्र सत्रह साल से कम है। अठारह से पच्चीस साल के तेरह प्रतिशत, छब्बीस से चौवालीस साल के उनचालीस प्रतिशत, पैंतालीस से साठ साल के छब्बीस प्रतिशत और साठ से अधिक के चौदह प्रतिशत लोग संक्रमित हुए हैं। कोरोना से जान गंवाने वाले सत्तर प्रतिशत पुरुष मरीज थे, जबकि तीस प्रतिशत महिलाएँ संक्रमितों की मौत हुई है।
इसी के साथ अगली बड़ी खबर, एमपी में लव जिहाद के खिलाफ कानून। सवाल कानून लागू करने के लिए विधानसभा सत्र तक इंतजार हो सकता था, अध्यादेश की जरूरत क्यों पड़ी? शिवराज सरकार ने एक दिन में तेरह अध्यादेशों को लागू कर इतिहास बना दिया। इसमें से सबसे ज्यादा चर्चा लव जिहाद के खिलाफ लागू धर्म स्वतंत्रता कानून की है। सवाल यह उठ रहा है कि इस साल कानून लागू करने के लिए आनन फानन में अध्यादेश लाने की जरूरत क्यों पड़ी? विधानसभा के आगामी सत्र तक इंतजार नहीं किया जा सकता था। यह सवाल इसलिए भी उठा क्योंकि संविधान भी कहता है कि अध्यादेश खास मौके पर ही लाना चाहिए। मप्र में यह कानून बावन साल से लागू है। शिवराज सरकार ने इसे संशोधन कर प्रभावी बनाया है। के साथ अगली बड़ी खबर, यूपी में झारखंड के पांच शातिर चोर अरेस्ट, गिरोह में शामिल बड़े अपराधी शिकार तय करते थे, फिर नाबालिग मौका पाकर चोरी करते थे मोबाइल। उत्तर प्रदेश के कानपुर में पुलिस ने अंतर्राज्यीय मोबाइल चोर गिरोह का भंडाफोड़ किया। इस गिरोह के पांच सदस्यों को गिरफ्तार किया गया है, जिनमें तीन आरोपी नाबालिग हैं। गिरफ्तारी के दौरान पुलिस ने एक सौ अट्ठाईस महंगे मोबाइल बरामद किए हैं। सभी आरोपी झारखंड के रहने वाले हैं और लंबे समय से मोबाइल चोरी की घटनाओं में अंजाम दे रहे हैं। चोरी करने के बाद एक साथ भारी मात्रा में मोबाइल फोन नेपाल और बांग्लादेश में बेचते थे। के साथ अगली बड़ी खबर, एकजुट हो विस्थापित प्रबंधन को देना होगा नियोजन। नियोजन सहित अन्य मांगों को लेकर विस्थापित संयुक्त मोर्चा के बैनर तले विस्थापितों ने मंगलवार से तीन दिवसीय कार्यक्रम के तहत बीएसएल प्रशासन के मेन गेट को जाम कर दिया जाएगा। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, झारखंड के सीएम हेमन्त सोरेन का बड़ा ऐलान, बोले पाँच साल बाद किसी के आगे भीख मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमन्त सोरेन ने कहा कि अगर कार्यपालिका अपनी जिम्मेदारियों के साथ आगे बढ़े तो अगले पाँच साल बाद राज्य को विश्व बैंक या केंद्र सरकार के पास हाथ फैलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अपने संसाधनों की मदद से झारखंड खुद के पैरों पर खड़ा पाएगा। मुख्यमंत्री मंगलवार को सरकार की पहली वर्षगांठ के मौके पर राजधानी रांची के मोरहाबादी मैदान में आयोजित राजकीय समारोह को संबोधित करते रहे। इस मौके पर करीब बारह हजार करोड़ रुपये की योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया, जबकि विभिन्न जिलों और अरबों रुपयों की परिसंपत्तियों का वितरण किया गया। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।